हेलो एवरिवन दिस इसाइल लेगें बैक विडियो तो आज की वीडियो में बताने वालों कि आप अपने हेरफोल को कैसे कंट्रोल कर सकते हो तो काफी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि हमारे हेरफोल हो रहा है कमेज में हेरफोल होना स्टार्ट हो गया तो आपको मैं कम्प् हेरफोल हो रहा है जैसे 20,21,22 की एज में या 18,17 की एज में भी हेरफोल हो रहा है तो इसको कैसे कंट्रोल करने है उसको कंट्रोल करने के लिए आपको एंटी एरफोल शैंपू चाहिए होगा और मल्टी विटामिन्स की जरूरत पड़ेगी तो आज मैंने प्रोड़क्ट जो मैं यूज कर रहा हूं मार्स भाइज जी एच तरफ से हैं तो जो भी प्रोड़क्स मैं फिलाल यूज कर रहा हूं तो आपको मैं दिखा देता हूं इसमें क्या है तो यह कुछ गाइडेंस वगरा के लिए आपको दिया गया गया कंसल्टेशन वगरा डुक्टर से करना और यह सेकंड मेरे पास मल्टी विटामिस है तो यही में आपके हेरफोल को कंट्रोल कर देंगे तो आपके हेरफोल को कैसे कंट्रोल करेंगे वो मैं बता देता हूं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं शैंपू की तो शैंपू आप देख सकते हो इस वे से आप इसको ओपन क लगाया है cover आप देख सकते हो तो इसको cover को आपको हटा देना है और cover को हटाने के बाद इसको अगेंस से लगा लेना दन आप इसको इस वे से आसपास मिल जाएगा तो उसका online link मैं दे दूँगा description में अगर online purchase करना है तो इनकी official site से भी purchase कर सकते हो Amazon से भी और flip card से भी purchase कर सकते हो तो इसवे से ये shampoo की बात होगी 200 ml है तो ये काफी ज्यादा चल जाएगा अगर आप daily भी इसको use करते हो तो 200 ml आप देख सकते हो अगर daily 1 ml ingredients की बात करें तो इसमें caffeine आयाता है जो आपकी scalp का blood circulation आई करती है और DST को block करती है जिसके करना आपके new hairs grow होने लग जाते है और hair fall भी control हो जाता है अब इसमें यहाँ पे mention है आपके hairs को नरिश भी करते है तो इसके अंदर argan oil भी दिया गया और aloe vera भी दिया गया जिसके कर आपके new hairs grow होते हैं तो यह medicated company है तो आप इसका ले सकते हो अगर शैंपू यूज करना चाहो और इसके side में मैं आपको reviews भी show करते हो मैंने reviews देखके इसको purchase किया था आप देख सकते हो side में reviews है तो मैं minoxidil use कर रहा हूँ आप लोगों को पता है जैसे तो minoxidil के साथ मुझे दोक्टर ने बोला था anti airflow shampoo भी यूज करने लग जाओ को उस पहले मैं anti dandruff shampoo यूज करता था तो डोक्टर ने पहले anti dandruff shampoo दे रखा था को इस डेंडर्फ होता था बड़ डेंडर्फ जाने के बाद डोक्टर ने का anti airflow shampoo यूज करो तो इसलिए मैंने इसको purchase किया तो अब मैं मुझे लगबग one month होगे इसको use करते हुए कुछ लोग minoxidil use नहीं करना चाते इसलिए मैं बोल रहा हूँ तो minoxidil के बिना आप इसको use कर सकते हो अगर minoxidil भी use कर रहे हो तो उसके साथ भी इसको use कर सकते हो अगर आपके dandruff नहीं है तो और आप second बात कर लेते है multi vitamins की त कोज काफी बार देखा जाता है आपकी vitamins की कमी के कारण अपन रोज daily का इतना अच्छे से नहीं खा पते काफी healthy food नहीं खाते जिसके कारण hairfall start हो जाता है अगर आप भी ऐसे ही healthy food वगरा कम खाते हो या कभी कभी घर में होता है सिरफ रोटी रोटी पर लगे रहते हैं तो इ night में ले लेता हूं जिससे की मेरी vitamins की कमी भी पूरी हो जाती है तो आपको लग रहा होगा कि मैं सिरफ promote कर रहा हूं ऐसा यह कुछ भी तो नई मैं इसकी पहले भी काफी ज़्यादा मालब tablets use कर चुका हूं तो मैं आपको दिखा देता हूं जैसे की देख सकते हो मेरे पास यह तो मैंने यह पहले यूज कर लिए तो इसको अभी मैं दिखा देता हूं यह बिल्कुल खाल ली अंदर से तो यह मैं पहले यूज कर चुका हूं एक होगी एक सेकंड यह हो गई तो देख सकते हो तो इसमें 60 tablets आपको मिल जाती है देखने को मैं दिखा देता हूं किसवे की tablets है तो इसवे से tablet आप देख सकते हो तो अभी मैंने ली भी नहीं तो मैं लेके भी दिखा देता हूं यह tablet को तैसा नहीं कोई कड़ भी है यह कुछ भी ऐसा बिल्कुल भी नहीं यह multivitamins है आप इसको daily consume कर सकते हो two time consume कर सकते हो और one time भी consume कर सकते हो अगर 60 tablets को आप daily two time consume करते हो तो मालो यह one month चल जाएगी अगर daily one tablet लेते हो तो यह 60 days चल जाएगी तो काफी अच्छ है यह आपके लिए तो अभी मैं इसको ले लेता हूँ तो mainly जो चीज मैं खुद यूज करता हूँ वही आप लोगों को भी suggest करता हूँ कि आप भी यूज कर सकते हो इनसे काफी अच्छे results मिलेंगे काफी लोग लेते है multivitamins आप लोगों को पता ही होगा multivitamins के कारण भी hair fall हो जाता है अगर आपके काफी जादा hair fall हो रहा है जो रुकी नीर है baldness होगेरा काफी होगी है तो उसके लिए आपको hair transplant भी कराना पड़ सकते है या minoxidil भी आप use कर सकते हो इसके साथ साथ में blood circulation हाई करेगा DST को ब्लोग करेगा blood circulation यहां काई होगा जो भी आप multivitamins ले रहे वो आपकी scalp तक लगेंगे अच्छे से scalp पहुंचेंगे जिसके कारण new hair री ग्रोंगे जैसे plant को अपन पानी देते हैं तो उसी के कारण वो री ग्रो करता है ग्रो करता है तो उसी तरह अपने hair से है अगर vitamins और नहीं पहुंचेंगे जो भी आपन खा रहे हैं डाइट अच्छी नहीं रखेंगे तो उसके कारण हमारा hair fall स्टार्ट हो या तक कम एज में ही अगर आपका फिर भी hair fall नहीं रुकता तो आप minoxidil भी यूज कर सकते हो बट पहले इसको try करो अगर आपके कमेज में थोड़ा भी hair fall स्टार्ट हुए है तो आप इसको 2-3 months के लिए यूज करके देखो आपको काफी अच्छे results मिल जाएंगे काफी अच्छा shampoo है anti-airfall shampoo है medicated shampoo है और dermatology tested भी है तो आप इसको यूज कर सकते हो आपको shampoo कैसे यूज करना है तो आपको shampoo daily भी यूज कर सकत तो इसको alternate days में या तो यूज करना या daily यूज करना डेली नहीं यूज कर सकते हैं तो आप इसको alternate days में यूज कर सकते हो तो alternate days में यूज करते रहे ना आप इसको 2-3 months यूज कर लोगे तो आपको इससे काफी अच्छे results मिल जाएंगे आपका hair fall भी रुख जाएगा और new hair इस भी आने लग जाएंगे तो आप इसको यूज कर सकते हो इसी वेस से so I hope आपके लिए वीडियो helpful रही होगी अगर helpful रही तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना यह मेरी इंस्टाइडिया अगर आपको कुछ भी पूछना हो कि इसी वीडियो से रिलेटेड तो मुझे यहां पर वोलो कर लेना आप मेरे को यहां पर पूछ सकते हो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में